नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कैसे Conditional Formatting को यूज़ करते हैं उसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। दोस्तों, बेसिकली मैं यहाँ पे Conditional Formatting को यूज़ करके कैसे किसी भी रो या फिर कॉलम को बाय कलर, मतलब कि कलर को यूज़ करके हाईलाइट करते हैं, उसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक टेबल को यहाँ पे डिज़ाइन किया हुआ है। इस टेबल में मैंने लिया है item, quantity, rate and amount. मतलब कि आइटम के यहाँ पे मैंने कुछ आइटम का नाम, उसका क्वांटिटी, रेट एंड अमाउंट को यहाँ पे मैंने लिया है। और यहाँ पे राइट साइड पे देखिए ऊपर की तरफ यहाँ पे मैंने लिया है आइटम और नीचे मैं डेटा वैलिडेशन के थ्रू सारे आइटम्स का नाम यहाँ पे ऐड करूँगा। और ऐड करने के बाद जब भी मैं यहाँ से किसी भी आइटम को चूज़ करूँगा, चूज़ करने के साथ ही टेबल में वो item by colour automatically highlight हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले मैं आइटम के लिस्ट को बनाऊंगा। इसके लिए यहाँ पे ऐड करना होगा डेटा वैलिडेशन को। इसके लिए आपको जाना है डेटा टैब में। डेटा टैब में जाने के बाद यहाँ पे देखिए डेटा वैलिडेशन एक ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको डेटा वैलिडेशन में क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही डेटा वैलिडेशन का एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ से आपको चूज़ कर लेना है लिस्ट को। यहाँ से जस्ट यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे और लिस्ट को चूज़ करेंगे। चूज़ करने के साथ ही यहाँ पे आपको सोर्स देना होगा। सोर्स बॉक्स में क्लिक करने के बाद सारे आइटम्स का नाम आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद जस्ट एक बार ओके में आके क्लिक करना है। ओके में क्लिक करने के साथ ही आपका जो सारे आइटम का नाम का एक लिस्ट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। और यहाँ से आप देख सकते हैं किसी भी आइटम का नाम यहाँ पे देखिए, जो भी आइटम वहाँ पे था वो सारे आइटम्स यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। दोस्तों, अब आप यहाँ से किसी भी आइटम को यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। जब भी आप किसी भी आइटम को चूज़ करेंगे तो वो आइटम आपके टेबल में जहाँ जहाँ भी होगा वो कलर के द्वारा हाईलाइट हो जाएगा। इसका प्रोसेस मैं अभी Conditional Formatting के द्वारा करके यहाँ पे दिखाऊंगा। तो दोस्तों, Conditional Formatting को यहाँ पे यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको टेबल को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं शुरू से एकदम लास्ट तक टेबल में जितने भी डेटा है उनको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको जाना होगा होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद यहाँ पे देखिए Conditional Formatting नाम का ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको न्यू रूल में जाके एक बार क्लिक करना है।
क्लिक करने के साथ ही एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ से एकदम लास्ट वाला जो ऑप्शन है इसको आपको यहाँ पे पिक कर लेना है, जहाँ पे लिखा हुआ है use formula to determine which cells to format. Select करने के बाद नीचे के इस बॉक्स में आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहला जो आइटम नेम है उसको आपको सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक बार ध्यान दीजिएगा, आपका जो row name and column name जो है इस सेल का वो दोनों ही यहाँ पे लॉक किया हुआ है। यहाँ से आपको रो को अनलॉक कर देना है, मतलब कि थ्री के पहले जो डॉलर साइन है उसको यहाँ पे मैं क्लिक करके इरेज कर दूंगा और डॉलर साइन को इरेज करने के साथ ही आपका रो जो है वो यहाँ पे अनलॉक हो जाएगा। फिर देंगे इक्वल साइन और इक्वल साइन देने के बाद आपको आइटम के नीचे ये जो बॉक्स है इसको एक बार आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको क्लिक करना है फॉर्मेट ऑप्शन में। फॉर्मेट ऑप्शन में क्लिक करने के साथ ही फॉर्मेट सेल नाम का एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ से आपको फील्ड टैब में जाके एक बार क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए नीचे कलर का बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाएगा। जो कलर आपको पसंद हो उसको आपको यहाँ से चूज कर लेना है और एक बार ओके में आके क्लिक कर देना है। ओके में क्लिक करने के साथ ही वो कलर देखिए यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। फिर से एक बार ओके में क्लिक करना है। करने के साथ ही देखिए यहाँ पे आइटम के नीचे मैंने रैम को चूज़ किया था, तो टेबल में जितने भी रैम थे वो सारे कलर के द्वारा हाईलाइट हो चुके हैं। अब आप यहाँ से किसी भी आइटम को चूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पे कीबोर्ड को चूज़ किया है, तो देखिए कीबोर्ड जो है वो यहाँ पे हाईलाइट हो चुका है। तो दोस्तों आप यहाँ पे अपने ज़रूरत के अनुसार किसी भी आइटम को चूज़ करके उसको अपने टेबल में हाईलाइट कर सकते हो। तो दोस्तों ये था Conditional formatting का एक सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप अपने टेबल में किसी भी डेटा को हाईलाइट कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.